आज हम जो बात करने वाले हैं वो काफी महत्पूर्ण विशय है जिसे आप Fire Safety Engineering आज हम एनलिसस करेंगे Fire Safety Engineering कोर्स के बारे में बहुत से लोगों को ये काफी व्रह्म बना हुआ है कि Fire Safety कोर्स क्या है Fire Safety Engineering क्या है Fire Safety Certificate क्या है Fire Safety course क्या है Fire Safety degree course क्या है तो इसमें इतना ज़्यादा व्रम है कि students और जो लोग fire safety में जाना चाहते हैं वह decide नहीं कर पाते हैं कि वास्तों में हमें क्या करना चाहिए तो आज का बीसे हमारा है what is fire safety engineering course engineering course ये क्या चीज होता है वास्तों में यह क्या है और इस समय लोगों के जिहन में क्या बना हुआ है इन सारी बातों पे हम एक एक करके चर्चा करेंगे बिसे इस रूप से हम बात करेंगे course की योग जिता क्या होनी चाहिए इस course को कौन सा कौन ब्यक्ति कर सकता है क्या हम इसे नौकरी करते हुए कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं क्या online course कर सकते हैं, offline course कर सकते हैं, दोनों में valid क्या है course सरकारी होता है या private होता है इन तमाम बातों की जानकारी आज मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ क्योंकि सबसे जादा questions आपके 16,420 mail मुझे receive हुए जिसमें मुझे ये पूछा गया कि सर, fire safety engineering course का analysis करके मुझे बताईए क्या क्या चीज़े होती है तो जो भी comment जो भी जादा mail आता है मेरे पास उसी mail पर मैं discuss करता हूँ और उसके बारे में मैं आपको बताने की कोसिस करता हूँ अगर हम बात करें fire safety engineering course training की या course की तो इसमें सबसे पहले हमें समझना होगा कि ये तीन words पहला fire, दूसरा safety और तीसरा engineering आखिर क्या कारण है कि इस course में engineering सब्दों को जोड़ दिया गया fire safety कुछ course ऐसे बोले जाते हैं fire safety diploma, fire safety certificate, fire safety management आखिर मतलब क्या है क्यों इसे engineering course ही कहा गया है नोकरी के scope क्या है इस पे ये हमें समझने क्यों शकता है कि fire safety जैसा कि आप जानते हैं आग से सुरक्षा, fire से सुरक्षा करने के लिए जो लोग expert होते हैं उन्हें fire safety expert या specialist कहा जाता है और इनकी category अलग-अलग अगर हम बात करें प्रमुक रूप से नार्मल बात करें ति इस category को हम तीन भागों में तीन भागों में categorize कर सकते हैं fire safety को हम can be divided into three section, three section में हम divide कर सकते हैं first section जो होता है आपका वो होता है कि fire safety, fire safety certificate course it means fire safety से आप familiar हो fire safety से आप familiar है, आप fire safety से वाकिफ है, fire safety का तजुरुबा है आपको fire safety की पूरी मालुमात है आपको ये सारी चीजी होती है दूसरा इस्टिफ आता है fire safety intermediate जिसे आप डिप्लोमा वगरे के नाम से भी जानते हैं अब देखिए fire safety डिप्लोमा का क्या मतलब होता है डिप्लोमा का मतलब ये होता है कि आपने जो जानकारी हासिल कर रखी है जो आपको जानकारी मालुमात है वो जानकारी आपको बैतर है वो जानकारी आपको बैतर है डिप्लोमेट आप है डिप्लोमा लेबल इंटरमेडियेट लेबल के जानकारी आपको है अब हम तीसरी बात करते हैं इंजिनिरिंग की इंजिनिरिंग जो लोग कही न कहीं किसी न क इसी post पे engineer का work करते हैं like जैसे civil engineer, mechanical engineer, radiation engineer, chemical engineer, production engineer तो ये जो engineers है जो engineers की category है अगर वो fire safety को knowledge या fire safety का course करता है, training करता है इसके course भी अलग होते हैं इसके course भी अलग होते हैं, इसका curriculum अलग design होता है, वह only fire engineers के लिए ही होता है, सब के लिए नहीं होता है, लेकिन यहाँ एक बात मैं बताना चाहूँगा, आज सब को बोला जाता है, अगर वो 10th pass भी है, तो उसे बोला जाता है, ठीक है, fire safety engineering कर लो, अरे मेरे भाई, fire safety engineering कैसे कर सकता है, न वो ITI है, न वो पालिटेकनिक है, न वो बीटेक है, न वो civil है, न मेकेनिकल है, न ग्रेजुएशन है, लेकिन एक धूम मची हुई है, चारो तरफ, लोग इसको समझ नहीं पाते हैं, और यही न समझना, यह दूखद कारण बनता है, हमारे लाइफ के लिए, क्योंकि हमें जॉब नहीं मिलता है, कहीं fire safety engineering की बात करके, जब हम जाते हैं, और जॉब नहीं मिलता है, पहला questions होता है, अगर fire safety engineer आप हो, तो आप किसमें आपकी expertise है, आपका specialization किसमें है, आप क्या चीज में expert हो, civil से हो, mechanical से हो, construction से हो, तो engineering, लेकिन यहां दो चीजें, अलग-अलग देशों में कुछ चीजें बदल भी सकती हैं, लेकिन वास्तों में इसका जो definition होता है, यह engineers के लिए ही होता है, और जब engineers किसी course के बारे में जनकारी रखता है, या इस fire safety field में enter करता है, उसका जो post होता है, वो fire safety engineer का होता है, न कि fire safety officer का होता है, So, so many differences in fire safety engineer and fire safety officer, इस बात को आपको बखो भी जान लेना चीज़िए, कि fire safety officer अलग चीज़ है, और fire safety engineer अलग चीज़ है, कुछ लो कहते हैं, नहीं साप दोनो एक ही ही, कुछ लो तो लड़ पड़ते हैं, मारा जगर पड़ते हैं, तो तो सीधी सी बाट अगर दोनों एक है तो दोनों का नाम अगर मैं ये कह confirm के male और female दोनों एक है दोनों तो इंसान ही है जस्ट लाइग understand के लिए समझने के लिए male और female दोनों एक है लेकिन male एक पुरुस है और किस तरही है फीमेल है इंसान एक है तो सेफटी दोनों की बात है अगर आप उस बेस पे करते हो तब तो हो सकता है अगर हम किसी मेल को फीमेल कह दे तो फिर तो भईया मासा अल्ला क्या करेगा उपर वाला ही जानता है ठीक है और किसी फीमेल को मेल कह दे ये भी बहुत बताना अब हम जो बात करेंगे safety officer उमीद है कि आप इस बात को समझ पा रहे होंगे fire safety officer, fire safety officer 10th pass भी हो सकता है, fire safety officer diploma किया हुआ ब्यक्ति भी हो सकता है, fire safety officer graduation के बाद course करने वाला भी हो सकता है, लेकिन fire safety engineer, वनले engineers ही इसके लिए authorized है, दूसरा कोई भी नहीं है, रहासवल नौकरी का इसकोप, इसके नौकरी का इसकोप, fire safety engineering का जो इसकोप है, जॉब का इसकोप है, वो बहतर है, यदि आप प्रापर वे से, प्रापर तरीके से आपने ट्रेनिंग किया हुआ है तो, अब ह कितने भागों में काटेगराईज किया गया है, अगर आप इस पर वीडियो पर नए हैं, तो पीछे मैंने एक वीडियो, पिछला वीडियो एक मैने बनाया था, जिसमें मैंने पूरा certificate अगरे के बारे में define किया था, उस वीडियो को जरूर देख लें आप, ठीक है, अब हम करते हैं, अब इस course को, fire safety course को हम तीन भागों में divide करते हैं, अब यहाँ जड़ा समझने की कोशिस करिएगा, थोड़ा सा बताऊंगा, certificate course, 10th level पे कर सकते हैं, diploma course, 10th और 12th level पे कर सकते हैं, degree course, केवल graduation के बाद ही कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन engineering course, केवल engineering level के लोग ही कर सकते है अगर आप government job अगरे में जाने की सोच रहे हैं, तो यह सारे चीज प्रॉपर follow करना होगा, otherwise आप जैसे भी, आप 10th पास भी engineering course करों सर, कोई दिक्कत नहीं है, कोई आपको रोकने वाला नहीं है, कोई आपको टोकने वाला नहीं है, आप व्यकु भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, online course की सुविदा भी उपलब्द है, आप कोई भी course करें, तो online की सुविदा भी उपलब्द है, अगर आप किसी जॉब में है, जहर सी बात है कि safety engineer जो होगा, civil engineer का, mechanical engineer, already वो किसी ने किसी जॉब में होगा, तो possible नहीं है कि वो जा करके campus में जा कर पा सकता है, और अपनी salary को भी increase कर सकता है, जो आप के लिए कौन सा course सही होगा, certificate, diploma या degree course, ये question भी बहुत जादा पूछे गए हैं मुझसे, जो आप के लिए कौन सा course सही होगा, दीखिए, certificate, diploma और degree, ये तीनों लेबल के course होते हैं, ये certificate में आपको थोड़ी बहुत जनकार आपको मिलती है, और degree course में और भी बहतर जनकारिया आपको मिलती है, लेकिन ये नार्वल course की में बात करूँ, जिसमें safety officer, fire safety officer का आपको जौब मिल जाए, तो उस course के लिए कम से कम आपको diploma लेबल की course जरूर करना चाहिए, अगर diploma की degree नहीं है, तो सायद आपको जौब मिलन जरूर हो सकती है, तो certificate course का कोई मतलब नहीं होता है, certificate पे अगर आपको जौब मिलने में भी काफी दिक्कतें आती है, डिगरी course, डिगरी course तो बेटर है, डिगरी course आप दो साल, तीन साल करिए, या फिर engineering के बाद course करिए, अगर polytechnic अगर में हैं, उसके बाद course करते हैं, तो अल्रेडी आपके लिए ये बेटर होगा, इसकी सालरी भी अच्छी होती है, लेकिस सबसे ज़्यादा अगर में बात करूँ, बेहतर तो वह होता है, आपके लिए diploma course, अगर आप करते हैं, तो आपके लिए बेहतर, और भी जानकारी लेना है, तो आप स्क्रिन पे दिये और या English आप Select कर सकते हैं, आप उसका Choose कर सकते हैं, SST Institute, देवरिया उत्तर प्रदेश, इंडिया, अगर आपको call करना है, जानकारी लेना है, तो आप इस नमबर पे call कर सकते हैं, वरकिंग डे में आप इस पर बात कर सकते हैं, उमीद है कि आपको आपके प्रस्टों का जब मिल गया होगा आपने जो भी question किया था वो सारे चीजों के बारे में आपको मालुमात हो गए होंगे आप बको भी वाकिफ हो गए होंगे तो कहने का मतलबी है यह हमेशा ध्यान रखें कि fire safety officer fire safety engineering इन दोनों में difference है अब उमीद है कि आप इसके according आप अपने course का चयन कर सकते हैं कोई कुछ भी कहे बहुत सी बातें भी आएंगी आपके सामने लेकिन यह matter यह मामला आपके career के लिए है आपके भविष्य के लिए है यह आपको जानना बेहत जरूरी है इसी के साथ आप से बिदा लेना चाहूंगा next video में हम पुना हाजिर होंगे तब तक के लिए इजाज़त दीजिए we see you all the best thank you for watching, thank you for learning